नमस्कार। छोटी लेकिन मोटी बात के अंतर्गत आज हम एक विषय पर बात करेंगे कि अगर हम लोग भोजन करते हैं और कई लोगों को ऐसा महसूस होता है कि खाना खाया हुआ यहाँ अटक गया है। देखिए, दो कारण होते हैं। एक तो हमारा भोजन जो है वो हम बहुत ज़्यादा ठूस ठूस के खा लेते हैं या बहुत ज़्यादा स्पीड से खाते हैं, उन लोगों के ये समस्या रहती है। दूसरी बात, जो पचा कर यानी चबा चबा के खाना नहीं खाते, जो जीवन में जिन्होंने कभी चबाया नहीं यानी बाइट को बहुत मोटा मोटा खाते हैं, वो लोग ध्यान रख लें, अगर स्वस्थ जीवन जीना है तो महीन बाइट, छोटी छोटी बाइट करके भोजन को जाने दें, उनके बाद समस्या वैसे ही ठीक हो जाएगी। अगर फिर भी आपको हो जाए, ऐसा लगे कि ये समस्या हो गई है, तो इसके लिए एक छोटा सा उपाय है। हाथ को जो है वो पीछे ग्रिप करना है, यानी इस हाथ को ऐसे पीछे की साइड में पकड़ना है पीछे, और कंधे को जो है वो पीछे की ओर लेकर जाना, श्वास भरते हुए ऊपर की ओर गर्दन को खींचना है और कंधे को पीछे ले जाना है। इस प्रकार से अगर आप करेंगे तो ये जो चेस्ट को है ये थोड़ी जगह मिल जाएगी। यहाँ पर जगह मिलने से भोजन जो है वो आपको ऐसा लगेगा कि आमाशय से ग्रसनी की ओर जाते हुए छोटी आंत में निकल गया है। ये तीन चार बार आप करेंगे लंबी श्वास के साथ तो आपको अच्छा महसूस होगा। अगर ये नहीं कर पाए, कई लोग ऐसा भी है कि कई गंभीर रोगी हैं या बहुत हैवी जो शरीर में उनके पेन है या नहीं कर पाए, हाथ भी पीछे नहीं पकड़ा जाए, तो ये एक पॉइंट है। अंगूठा जो है ना, अंगूठे के जस्ट नीचे इस जगह यहाँ पर पॉइंट है। देखिए, एक तो ये पॉइंट होता है जो सर दर्द के लिए, कंधे के लिए, ये कॉमन रूप से बताते हैं हम लोग, ये ये पॉइंट तो है, लेकिन इस पॉइंट को इसमें नहीं यूज़ करना। इससे अंगूठे की लाइन से जस्ट नीचे जो हमारी जीवन लाइन, जो हमारी जीवन रेखा है, उसके जस्ट पास में यहाँ पर ये जो थोड़ा हार्ड एरिया है, अंगूठा, अंगूठे की लाइन में एकदम नीचे जाएंगे, जिसको लाइफ लाइन कहते हैं, ये लाइफ लाइन के जस्ट ऊपर यहाँ पर इस जगह अगर ऐसे बैठे बैठे इस तरीके दो अंगुलियों से दबा दीजिए, ऐसे ऐसे दबाएंगे तो आपको लगेगा, और साथ में एक डीप ब्रीदिंग कर लीजिए ऐसे। ये डीप ब्रीदिंग करेंगे तो आपको खुद को महसूस हो जाएगा कि भोजन जो है यहाँ से हल्का सा महसूस हो रहा है, यहाँ की वायु जो है निकल चुकी है और ये खाना जो है थोड़ा सेट हो गया है। ये इतना सा बस छोटा सा पॉइंट मैंने बताया। कई बार खाना खाने से ज़्यादा हो जाता है, और वज्रासन में तो ज़रूर बैठना ही बैठना है, वो तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा। ये कार्य अगर वज्रासन में बैठ के करेंगे तो और ज़्यादा बेटर जो है आपको फील होगा। तो ये छोटी सी बात थी। इस जगह जब भोजन अटक जाता है तो ऐसा लगता है कि यहाँ कोई अटका पड़ा है, हालांकि वो थोड़े टाइम की समस्या होती है, वो ऐसा लगता है कि पंद्रह बीस मिनट आधा घंटे में ठीक हो जाता है, पानी पीकर भी ठीक हो सकता है, लेकिन कईयों को पानी पीने के बाद भी ठीक नहीं होता। तब ये पॉइंट मैंने आपको बताया है और ये क्रिया जो है ये पीछे झुककर आप कर सकते हैं। छोटी सी बात थी, आप तक पहुंचाने का प्रयास किया। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।